सबको राधे राधे, जय श्री कृष्ण। मेरे चैनल में आप सभी का पुनः बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन करता हूँ। आज बहुत ही अच्छा ये वीडियो लेके मैं आपके सामने आया हूँ। आपको जानकारी देने से पहले एक बात बता रहा हूँ कि ये जो वीडियो है इसके बारे में अगर आप सुनोगे तो 99.9% कहता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से बहुत बड़े लाभ मिलने वाले हैं। ठीक है, तो जो भी मेरे इस वीडियो देख रहा है तो कृपया इस वीडियो को पूरा सुने और देखें कि मैं इसके बारे में क्या-क्या जानकारी आपको देना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो आप बिल्कुल इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। स्टार्ट करता हूँ मैं अब। आप ये पौधा देख रहे हैं, ये है श्याम तुलसा। ठीक है, अब तुलसी के बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। यह है श्याम तुलसा। तुलसी, श्याम तुलसा के बारे में प्रथम गुण वो ये है कि अगर 100 मीटर के दायरे में भी ये पौधा जहां भी विराजमान है, जहां भी लगा हुआ है, 100 मीटर के दायरे में कोई भी बीमारी ये अपने पास नहीं आने देता है। ये पहला गुण है तुलसा का। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि tulsi ka paudha आप जरूर लगाएं। ठीक है, तो इस बात का आप ध्यान रखें और हो सके तो अपने घर में तुलसी पत्र, tulsi ka paudha आप जरूर लगाएं। चलिए अब दूसरा मैं आपको एक और बहुत बड़ी जानकारी दे रहा हूं कि tulsi का विवाह भगवान विष्णु के अवतार स्वरूप शालिग्राम के साथ में हुआ था, यानी कि भगवान विष्णु की पत्नी भी मानी जाती है ये तुलसा। और, और कहते हैं कि छप्पन भोग अगर आप भगवान को चढ़ा दो और साथ में तुलसी पत्र नहीं चढ़ाओ तो प्रभु छप्पन भोग को नहीं स्वीकारते हैं। तो ध्यान रखें, आप जब भी भगवान को, भगवान नारायण को, भगवान कृष्ण को, भगवान हरि को अगर आप भोग चढ़ा रहे हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप तुलसी पत्र जरूर चढ़ाएं, तभी आपका भोजन स्वीकारा जाएगा। तो सनातन धर्म में ये बहुत बड़ी मान्यता है, बड़े-बड़े मंदिरों में भी तुलसी को बहुत बड़ा सम्मान दिया जाता है, आज भी और अभी भी। तो आप ये कार्य जरूर करें। और अब इसके गुणों के बारे में आपको मैं और बड़ी-बड़ी जानकारी देना चाह रहा हूं, जो आप कृपया इस वीडियो को आप सुने। अगर किसी को खांसी परेशान कर रही है, किसी को जुकाम परेशान कर रहा है, नाक बह रहा है, तो इसका काढ़ा बना के आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत बड़ा फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, और, और बातें मैं आपको बता रहा हूँ, कृपया इस वीडियो को आप पूरा एंड तक सुने तो आपको बहुत बड़े-बड़े लाभ मिलने वाले हैं। ठीक है, ये पौधा ऐसा है जो कि पत्तों के माध्यम से पानी पीता है, जड़ों के माध्यम से तो पीता ही है, लेकिन पत्तों के माध्यम से भी ये पानी खींचता है, पीता है। अगर आप एक गिलास में पानी जल लोटा लेके अगर इसके पत्तों के पास में रखोगे तो हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ कि ये पानी उसमें खींचता है।
ये वीडियो, इसके बारे में जो वीडियो मैंने पहले शॉर्ट वीडियो बना रखा है एक्सपेरिमेंट के द्वारा कि वास्तव में ये पानी पीता है नहीं पीता, और आप खुद ही उस, उसको देख सकते हो, ठीक है। तो इसके गुणों के बारे में, इसके महत्व के बारे में, इसकी पूजा के बारे में मैंने आपके सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि सनातन धर्म के लोग होने के कारण आप इस तुलसी का पौधा आप अपने घर में ज़रूर बना लगाएं, क्योंकि ये तुलसी पत्र ऐसा है जो भगवान हरि को बहुत ही बड़ा ज़्यादा प्रिय है। अगर आप भगवान के, ईश्वर के अधीन होना चाहते हैं, उनकी शरण लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप इनकी पूजा करें। वैसे तो लेडीज़ करते ही हैं और आपको भी करना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को आगे फॉरवर्ड करें, जिससे कि उनके गुणों के बारे में जानकारी सभी लोगों को प्राप्त हो। आज के लिए इतना ही। सबको जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय जय श्याम।